So hi everyone, welcome again to JK Exam Cracker. तो यहाँ पे हम कंटिन्यू करेंगे अपने लेक्चर सीरीज़ जो कि इन्वायरमेंट, इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी के रिगार्डिंग चल रही है यहाँ पे। तो ये रहेगा यहाँ पे लेक्चर नंबर थ्री। ये वाले लेक्चर में पहले हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स, फिर हम देखेंगे यहाँ पे STRUCTURE ऑफ ECOSYSTEM, then देखेंगे यहाँ पे function of ECOSYSTEM, and lecture के एंड पे यहाँ पे हम देखेंगे कुछ आए हुए इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। तो पहली टर्म यहाँ पे आपको दिख रही है that is ecotone. अब इकोटोन होता क्या है? इकोटोन होता है जोन ऑफ जंक्शन, किनके बीच? दो या दो से ज़्यादा ECOSYSTEM के बीच वाला जो जंक्शन है, जहाँ पे दोनों ECOSYSTEM क्या कर रहे हो, ओवरलैप कर रहे हो, तो वो वाला जंक्शन जो है ना, ये वाला जंक्शन क्या कहलाता है? इकोटोन। देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे फॉरेस्ट एंड ये यहाँ पे ग्रासलैंड, एंड ये वाला पोर्शन जहाँ पे फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड क्या कर रहे हैं, ओवरलैप कर रहे हैं, तो ये कहलाता है इकोटोन। क्या कहलाता है? Ecotone. Clear? Example mangrove forest. Clear? Mangrove forest जो आपको कहाँ पे मिलेंगे? सुंदरबांस में। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक तरफ से मैरीन एंड दूसरी तरफ से टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM होता है। देखिए यहाँ पे मैरीन ECOSYSTEM एंड दूसरी तरफ यहाँ पे टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM. क्लियर? तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? ये इकोटोन को रिप्रेजेंट करता है, या फिर फॉरेस्ट ग्रासलैंड इकोटोन यहाँ पे। क्लियर? अब ये जो इकोटोन वाला पोर्शन होता है या जोन होता है, ये होता है टेंशन में। क्या होता है? टेंशन में। फिजिक्स में आपको फोर्स के दो नेचर मिलेंगे, एक तो कंप्रेशन, दूसरा टेंशन। अब देखते हैं यहाँ पे टेंशन क्या होता है। देखिए यहाँ पे ये है यहाँ पे इकोटोन वाला पोर्शन। क्लियर? अब यहाँ पे है ग्रासलैंड ECOSYSTEM एंड यहाँ पे फॉरेस्ट। अब यहाँ पे जो फीचर्स होंगे या फिर यहाँ पे जो स्पीशीज होंगे, अब ये जो ग्रासलैंड वाला पोर्शन है या ग्रासलैंड वाला ECOSYSTEM है, ये चाहेगा कि यहाँ पे जो स्पीशीज हैं या यहाँ पे जो फीचर्स हैं ये किस में कन्वर्ट हो जाए, ये ग्रासलैंड में कन्वर्ट हो जाए। एंड ये जो फॉरेस्ट वाला पोर्शन है ये चाहेगा कि यहाँ के फीचर्स किस में कन्वर्ट हो जाए, फॉरेस्ट में कन्वर्ट हो जाए। नेट रिजल्ट क्या होता है? नेट रिजल्ट ये होता है कि ये जो पोर्शन होता है ये टेंशन में होता है। क्लियर? क्योंकि एक तरफ से इसको ग्रासलैंड पुल करना चाहता है एंड दूसरी तरफ यहाँ पे फॉरेस्ट हाँ, क्या करना चाहता है, यहाँ पे पुल करना चाहता है। तो इसलिए हम कहते हैं जो इकोटोन वाला पोर्शन होता है ये क्या होता है, ये जोन ऑफ टेंशन होता है। क्या होता है? Zone of tension. Next है यहाँ पे एज इफेक्ट। अब एज इफेक्ट क्या होता है, ये आपको कहाँ पे मिलेगा, ये आपको मिलेगा इकोटोन में ही। देखिए यहाँ पे ये जो ए सर्कल है, लेट मैं मानूंगा ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये फॉरेस्ट ECOSYSTEM को रिप्रेजेंट कर रहा है, एंड बी वाला पोर्शन ग्रासलैंड ECOSYSTEM को रिप्रेजेंट करता है। देखिए यहाँ पे एज इफेक्ट होता क्या है? एज इफेक्ट होता है ग्रेटर डाइवर्सिटी जब आपको कहाँ पे देखने को मिले इकोटोन में, तो वो इफेक्ट जो है वो कहलाता है एज इफेक्ट। देखिए यहाँ पे ये है यहाँ पे फॉरेस्ट ECOSYSTEM, लेट यहाँ पे कितने species, three, one two and three, तो वेराइटी ऑफ स्पीशीज कितनी यहाँ पे थ्री, एंड यहाँ पे भी three, one two and three. Clear. अब ये जो इकोटोन वाला पोर्शन है ना, यहाँ पे आपको डिफरेंट वेराइटी ऑफ स्पीशीज मिलेंगी। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको टोटल नाइन स्पीशीज मिल रही हैं। एक तो थ्री यहाँ पे from forest ecosystem and three from grassland ecosystem and कुछ नई स्पीशीज भी यहाँ पे आपको मिलेगी। तो इसी को हम बोलते हैं एज इफेक्ट। क्लियर, यानी कि डाइवर्सिटी आपको कहाँ पे, कहाँ पे देखने को मिल रही है, कहाँ पे, इकोटोन में। क्लियर। नेक्स्ट है यहाँ पे एज स्पीशीज। अब एज स्पीशीज क्या होते हैं? वो स्पीशीज जो अबंडेंट होते हैं किन कहाँ पे, इकोटोन में। क्लियर, जो स्पीशीज अबंडेंट होते हैं कहाँ पे, इकोटोन में, तो वो कहलाते हैं क्या, edge species. Like Bharatpur bird sanctuary हो गई जो कि रिप्रेजेंट करता है desert and forest ecosystem ecotone को, तो यहाँ पे आपको स्पेशल टाइप ऑफ बर्ड्स मिलेंगी। क्लियर, यहाँ पे आपको स्पेशल टाइप ऑफ बर्ड्स मिलेंगी ये वाले डेजर्ट फॉरेस्ट इकोटोन में, जो आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेंगी। Clear. Another example here is estuary. अब एस्टरी क्या होती है? एस्टरी होती है जहाँ पे एक्सचेंज होता है किसका, एक तो fresh water from river and दूसरा यहाँ पे साल्टी वाटर फ्रॉम ओशन। तो ये वाला पोर्शन जहाँ पे ये दोनों ओवरलैप करते हैं तो इसको बोलते हैं हम एस्टरी। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे जब यहाँ पे रिवर का फ्रेश वाटर एंड यहाँ पे ओशन का साल्टी वाटर यहाँ पे आ, आते हैं एंड दोनों क्या यहाँ पे होते हैं, दोनों मिलते हैं एंड दोनों कंबाइनली यहाँ पे different type of water produce करते हैं जिसको हम बोलते हैं ब्रेकिश वाटर। क्या बोलते हैं? Brackish water. अब ये वाले ब्रेकिश वाटर में आपको कुछ ऐसी स्पीशीज ऑफ फिशेस मिलेंगी जो कि आपको कहीं और नहीं मिलेंगी। क्लियर। तो इसीलिए हम बोलते हैं ये जो जोन होता है ये होता है हाई प्रोडक्टिविटी जोन, क्योंकि यहाँ पे हाई न्यूट्रिएंट्स होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे हैबिटेट क्या होता है, टेरिटरी क्या होती है, होम रेंज क्या होता है। क्लियर। अब टेरिटरी क्या होती है? टेरिटरी होती है एक फिजिकल इन्वायरमेंट जहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म रहता हो। क्लियर। या फिर हम बोलेंगे all the environmental conditions. Clear, जो कि एक ऑर्गेनिज्म को चाहिए किस लिए, फूड के लिए, शेल्टर के लिए या फिर मेट के लिए, यानी कि फॉर सर्वाइवल। क्लियर। तो वो कहलाता है हैबिटेट। क्या कहलाता है? हैबिटेट। अब टेरिटरी क्या है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे टेरिटरी होता है कोई जियोग्राफिकल एरिया जो कि एक इंडिविजुअल या फिर एक ऑर्गेनिज्म क्या करता है, पहले मार्क करता है फिर डिफेंड करता है। चलिए यहाँ पे समझते हैं। देखिए ये जो लाइन्स हैं यहाँ पे एंड ये जो यहाँ पे एलिफेंट्स हैं, ये जो लाइन्स हैं ना इनका अपना इलाका होगा, यानी कि अपनी टेरिटरी होगी, एंड ये जो एलिफेंट्स हैं यहाँ पे इनकी अपनी टेरिटरी होगी।
अब होता क्या है, अगर यहाँ पे ये जो लाइन है ना, एक लाइन यहाँ पे किन की टेरिटरी में जाएगा, यहाँ पे एलिफेंट्स की टेरिटरी में जाएगा। तो ये जो एलिफेंट्स है ना, ये लाइन को मार मार के भगाएँगे एंड फिर से ये रिटर्न रिटर्न करेगा अपनी टेरिटरी में। एंड सेम अगर यहाँ पे कोई एलिफेंट आता है तो ये जो लाइन्स है ना, ये इस पर अटैक करेंगे, क्योंकि ये इनका अपना इलाका है या फिर अपनी टेरिटरी है। क्लियर? इसलिए हम बोलते हैं ये जो टेरिटरी होती है ना, इसमें क्या रिक्वायर होती है, एक तो टाइम एंड दूसरा यहाँ पे एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है कहाँ पे, टेरिटरी में। एंड ये पॉइंट भी याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो टेरिटरी होती है ना, ये आपको कभी ओवरलैपड नहीं दिखेगी। ओवरलैपड मतलब ये है यहाँ पे लाइन वाला पोर्शन, ये है यहाँ पे एलिफेंट की टेरिटरी। क्लियर? अगर ये दोनों ओवरलैप हो जाए, ओवरलैप मीनिंग यहाँ पे लाइन लाइन यहाँ पे जाए एंड ये वाले एलिफेंट्स यहाँ पे जाए, तो होगा क्या, यहाँ पे इनके बीच में कंपटीशन होगा। क्या होगा, कंपटीशन होगा। इसीलिए टेरिटरी जो होती है वो आपको कभी ओवरलैपड नहीं दिखेगी। Clear? Next is home range. अब होम रेंज क्या होता है, ये होता है कोई पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे एक एनिमल लिव करता है एंड मूव ऑन करता है on daily basis. Clear? Territory में क्या हो रहा था, टेरिटरी में अपना एरिया था जिसको वो डिफेंड कर रहा था। बट होम रेंज क्या होता है, होम रेंज होता है जहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म या फिर एक एनिमल जनरली एक तो लिव कर रहा है एंड दूसरा डेली बेसिस पे मूव ऑन करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट is जो होम रेंज होता है that is always greater than territory. जो होम रेंज है that is always greater than territory. तो यहाँ पे समझते हैं, लेट ये वाला पोर्शन जो है ना, ये है लाइन का पोर्शन। क्या है, लाइन का पोर्शन। एंड ये वाला जो पोर्शन है ये है यहाँ पे एलिफेंट्स का पोर्शन। क्लियर? तो देखिए यहाँ पे ये जो है ना, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो ये है होम रेंज ऑफ लाइन। क्या है, home range of lion. And ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये है home range of elephants. And red में जो आपको दिख रहा है ये है यहाँ पे टेरिटरी किनकी, लाइन की। एंड ये है यहाँ पे किनकी टेरिटरी, यहाँ पे एलिफेंट्स की। तो देखिए यहाँ पे रेड और रेड ये कभी ओवरलैप नहीं होंगे, क्योंकि फिर वहाँ पे कंपटीशन अराइज होगा। क्लियर? तो इसलिए यहाँ पे हमने बोला कि ये जो टेरिटरी होती है ये आपको कभी ओवरलैपड नहीं दिखेगी एंड जो होम रेंज होगा that will be always greater than territory. तो देखिए यहाँ पे होम रेंज वाला जो एरिया है या फिर पोर्शन है कितना बड़ा है, किससे, किस, आ, किसके कंपैरिजन में, यहाँ पे टेरिटरी के कंपैरिजन में। I hope आपको समझ में आया होगा कि होम रेंज जो होता है that is always greater than territory. तो टेरिटरी जो होता है वो होता है छोटा पोर्शन, क्योंकि एक लाइन है यहाँ पे, एक एलिफेंट है, ये पूरे एरिया को डिफेंड नहीं कर पाएगा, ये किसी पर्टिकुलर एरिया को डिफेंड करेगा जहाँ पे बहुत सारे लाइन्स या फिर बहुत सारे एलिफेंट्स रहते हों। क्लियर?
नेक्स्ट है यहाँ पे इकोलॉजिकल निश। क्लियर। अब इकोलॉजिकल निश क्या होती है? इकोलॉजिकल निश होती है फंक्शनल रोल या फिर पोजीशन किसी स्पीशीज की कहाँ पे जो वो ऑक्यूपाई करता है एक ECOSYSTEM में। क्लियर। अब निश में क्या क्या इंक्लूड होता है? निश में इंक्लूड होता है all type of interaction. Clear. किन के साथ? बायोटिक एंड अबायोटिक फैक्टर्स के साथ। क्लियर। अब यहाँ पे समझते हैं, ये है यहाँ पे कोई ट्री। क्लियर। यहाँ पे है कोई ट्री एंड यहाँ पे है स्पैरो। तो ये वाला स्पैरो जो है ना, ये ट्री के टॉप पोर्शन में यहाँ पे रहेगा। तो ये वाला स्पैरो जो है ये ट्री का बॉटम पोर्शन यहाँ पे एक्यूमुलेट करेगा एंड ये वाला स्पैरो जो है ये बॉटम मोस्ट पोर्शन जो है वो यहाँ पे एक्यूमुलेट करेगा। तो इसने क्या किया, टॉप वाला ऑक्यूपाई, इसने मिडल वाला ऑक्यूपाई एंड इसने बॉटम मोस्ट वाला ऑक्यूपाई यहाँ पे आ, किया, किस पे? ट्री पे। अब देखिए यहाँ पे ये जो स्पीशीज है ना, क्लियर, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहाँ पे ट्री को ऑक्यूपाई किया। तो हैबिटेट क्या है यहाँ पे, इनका हैबिटेट सेम है। तो तीनों का हैबिटेट क्या है यहाँ पे, तीनों का हैबिटेट यहाँ पे ट्री है, बट इनकी जो निश है ना वो सेम नहीं है, वो डिफरेंट है यहाँ पे। इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है जो दो स्पीशीज होते हैं they can not have same niche. Clear. Habitat तो सेम होगा, लाइक यहाँ पे आपको ट्री मिल रहा है, तीनों यहाँ पे जो स्पैरोस हैं ये तीनों कहाँ पे रह रहे हैं, ट्री में, तो हैबिटेट सेम है, बट इनकी जो निश रिक्वायरमेंट है they are different. Clear. Next है यहाँ पे STRUCTURE ऑफ ECOSYSTEM. तो STRUCTURE ऑफ ECOSYSTEM में आपको पांच चीज़ें देखने को मिलेंगी। One is species composition, another is stratification, then trophic structure, then यहाँ पे स्टैंडिंग क्रॉप, then यहाँ पे स्टैंडिंग स्टेट। हर एक टर्म को आपको याद रखना है क्योंकि पेपर में आपको डायरेक्ट दिया जाएगा which of the following is not the STRUCTURE of ECOSYSTEM. Clear. तो याद रखना है। पहला पॉइंट यहाँ पे स्पीशीज कंपोजिशन। क्लियर। अब स्पीशीज कंपोजिशन देखिए यहाँ पे identification and enumeration of plants. Clear. जब हम आइडेंटिफाई करें या फिर इन्यूमरेट करें किनको, प्लांट्स एंड एनिमल्स को। क्लियर। कहाँ पे एक ECOSYSTEM है, यानी कि इनका नंबर हम देखें, पहले आइडेंटिफाई करें कि किस टाइप के स्पीशीज हैं, दूसरा हम यहाँ पे देखें इनका नंबर कितना है इन स्पीशीज का, तो वो कहलाता है स्पीशीज कंपोजिशन। क्लियर। ये वाले ECOSYSTEM में पहले हम देखेंगे कि किस टाइप के यहाँ पे स्पीशीज हैं, हैं, यानी कि उनको हम आइडेंटिफाई करेंगे, then हम देखेंगे इनका नंबर कितना है, तो ये कहलाता है स्पीशीज कंपोजिशन। अब जो स्पीशीज कंपोजिशन होता है ये डिपेंड करता है टोपोग्राफी पे, यानी कि फिजिकल फीचर्स, then climate पे। इसीलिए ये जो स्पीशीज़ कंपोजिशन है ना, ये डिफर करती है from one ecosystem to another, क्योंकि यहाँ पे ये डिपेंडेंट रहता है किस पे, क्लाइमेट पे एंड टोपोग्राफी पे। क्लियर? यानी कि फॉरेस्ट जो है, फॉरेस्ट ECOSYSTEM यहाँ पे एक टाइप की स्पीशीज़ कंपोजिशन आपको मिलेगी, ग्रासलैंड ECOSYSTEM में आपको different type of species composition मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट here जो आपको याद रखना है, जो कि काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि मैक्सिमम स्पीशीज़ कंपोजिशन आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, that is tropical rain forest. And minimum species composition आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, that is deserts. क्योंकि ऑब्वियसली जो डेजर्ट्स हैं वहाँ पे जो कंडीशंस होती हैं वो मेनली अनफेवरेबल होती है मोस्ट ऑफ the plants के लिए। तो यहाँ पे आपको लिमिटेड नंबर ऑफ स्पीशीज़ मिलेंगी कहाँ पे, डेजर्ट्स में, in comparison to tropical rain forest. Clear? Next is यहाँ पे स्ट्रेटिफिकेशन। अब स्ट्रेटिफिकेशन होती क्या है? स्ट्रेटिफिकेशन हम बोलते हैं वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन किनका, डिफरेंट स्पीशीज का। क्लियर? जो कि ऑक्यूपाई करते हैं डिफरेंट लेवल्स कहाँ पे, बायोटिक कम्युनिटी में। तो यहाँ पे समझते हैं, देखिए एक फॉरेस्ट ECOSYSTEM की अगर हम बात करें, जो फॉरेस्ट होते हैं वो ऑक्यूपाई करते हैं टॉप वर्टिकल लेयर को, वाइल जो श्रब्स एंड हर्ब्स होते हैं वो ऑक्यूपाई करते हैं बॉटम लेयर को। देखिए यहाँ पे समझते हैं, देखिए ये है एक फॉरेस्ट यहाँ पे, क्लियर, फॉरेस्ट ECOSYSTEM यहाँ पे। देखिए स्ट्रेटिफिकेशन में क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। पहले होता क्या है, पहले बनता है हमारा सबटेरेन स्ट्रेटा। देखिए यहाँ पे है डेब्रीज, डेब्रीज मीनिंग यहाँ पे वेस्ट फ्रॉम प्लांट्स और वेस्ट फ्रॉम, फ्रॉम एनिमल्स और डिफरेंट थिंग्स। क्लियर? तो ये कहलाते हैं डेब्रीज। क्लियर? तो पहले हो, आ, अगर आप यहाँ पे आएँगे किसी एरिया में, तो पहले यहाँ पे हमने कुछ डेब्रीज फेंके। क्लियर? अब होता क्या है, ये जो डेब्रीज होते हैं ना, इन पे धीरे धीरे कौन जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स हैं वो एक्ट करेंगे एंड वो इसको कन्वर्ट करेंगे किसमें, एक सेकंड लेयर में। क्लियर? एक सेकंड लेयर में। यानी कि पहले आपको यहाँ पे क्या दिख रहा था, पहले आपको यहाँ पे डिब्रीज दिख रही थी, अब आपको यहाँ पे डिकम्पोजिशन के कारण यहाँ पे एक और लेयर दिखेगी। फिर इस लेयर पे धीरे धीरे जो ग्रास है ना वो ग्रो करेंगे। क्लियर? ग्रासेस ग्रो करेंगे। यानी कि पहले यहाँ पे क्या, किन की ग्रोथ होगी, पहले ग्रास की ग्रोथ होगी, फिर ग्रासेस के बाद यहाँ पे श्रब्स की ग्रोथ होगी एंड हर्ब्स की ग्रोथ होगी, यानी कि छोटे छोटे जो प्लांट्स होते हैं इनकी ग्रोथ होगी एंड अल्टीमेटली यहाँ पे ट्रीज की ग्रोथ होगी। यानी कि अगर आप जाएँगे किसी जगह जहाँ पे आपने डेब्रीज फेंके, तो पहले आपको कुछ यूँ दिखेगा वहाँ का हाल, फिर यूँ आफ्टर डिकम्पोजिशन, फिर धीरे धीरे यहाँ पे किन की ग्रोथ होगी, ग्रास की, एंड फिर यहाँ पे हर्ब्स एंड श्रब्स की, एंड अल्टीमेटली यहाँ पे ट्रीज की ग्रोथ होगी। तो ये क्या बन रहा है, ये यहाँ पे कुछ वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन बन रही है। तो देखिए यहाँ पे पहले यहाँ पे ग्रास कवर, फिर यहाँ पे धीरे धीरे herbs and shrubs and ultimately यहाँ पे कौन ट्रीज। तो यही मैंने यहाँ पे लिखा है कि एक फॉरेस्ट ECOSYSTEM में जो ट्रीज होते हैं वो ऑक्यूपाई करते हैं टॉप वर्टिकल लेयर को, वाइल जो श्रब्स एंड हर्ब्स होते हैं वो बॉटम एंड नीचे आपको ग्रासेस दिखेंगी। तो ये वाला जो वर्टिकल यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन है यही कहलाता है स्ट्रेटिफिकेशन। क्लियर। अब जो स्ट्रेटिफिकेशन होती है ये पुअर या एब्सेंट होती है कहाँ पे, जहाँ पे भी ENVIRONMENTAL CONDITIONS unfavourable हो। क्लियर, लाइक डेजर्ट ECOSYSTEM. तो यहाँ पे आपको जो स्ट्रेटिफिकेशन है वो पुअर दिखेगी या एब्सेंट दिखेगी। लाइक यहाँ पे हमने देखा फॉरेस्ट ECOSYSTEM है, यहाँ पे आपको स्ट्रेटिफिकेशन दिखेगी क्लियरली। नेक्स्ट है ट्रॉपिक STRUCTURE। अब ट्रॉपिक STRUCTURE क्या होता है, ये होता है producer consumer arrangement. Clear, producer consumer arrangement. तो देखिए यहाँ पे ये होते हैं प्रोड्यूसर। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था बायोटिक कंपोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट। तो देखिए ये है प्रोड्यूसर, यहाँ पे यहाँ पे मैं कुछ डिफरेंट लेवल्स बनाता हूँ। तो ये है प्रोड्यूसर, फिर आते हैं हर्बीवर, फिर आते हैं कार्निवर, फिर आते हैं टॉप कार्निवर। क्लियर। बट ये जो होते हैं ये क्या होते हैं, कंज्यूमर्स। कौन, herbivore, carnivore and top carnivore, and नीचे है यहाँ पे प्रोड्यूसर। क्लियर, पहली लेवल में। तो ये जो प्रोड्यूसर कंज्यूमर अरेंजमेंट होता है, ये जो प्रोड्यूसर कंज्यूमर अरेंजमेंट होता है यही कहलाता है ट्रॉपिक STRUCTURE। क्लियर। एंड यहाँ पे जो हर एक लेवल है ना, ये लेवल क्या कहलाती है, ये कहलाती है ट्रॉपिक लेवल, जो कि आने वाले लेक्चर्स में हम देखेंगे जब हम फूड चेन को डेप्थ में स्टडी करेंगे। क्लियर। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि ट्रॉपिक STRUCTURE क्या होता है। ये होता है producer consumer arrangement. Next term है यहाँ पे बायोमास या फिर ऑर्गेनिक मैटर। बायोमास या फिर ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है, ये होता है amount of mass of living organisms in a particular area in a particular time. अब यहाँ पे समझते हैं, ये है यहाँ पे कोई रूम, जो भी इस टाइम लेक्चर को देख रहा है ये है आपका रूम। क्लियर। यहाँ पे मैं हूँ या फिर आप हो, आपका भाई है या फिर कोई और है, या फिर हाँ आपने यहाँ पे कोई प्लांट लिया है किसी बाउल में एंड साथ ही में यहाँ पे बैक्टीरिया होंगे, तो इनका कंबाइन मास यहाँ पे, क्लियर, इनका कंबाइन मास यहाँ पे यानी कि हम बोलेंगे कितना केजी होगा, यानी कि मेरा, मेरा भाई यहाँ पे, यहाँ पे डिफरेंट प्लांट्स, क्लियर, मेरे रूम में, यानी कि इस पर्टिकुलर एरिया में एंड इसी टाइम, यानी कि पर्टिकुलर टाइम में, एंड यहाँ पे कुछ बैक्टीरिया होंगे जो कि हमें दिखेंगे नहीं, इनका यहाँ पे कितना अमाउंट, यही कहलाता है बायोमास या फिर organic matter. Clear. Next is standing crop.
अब स्टैंडिंग क्रॉप में क्या होता है? स्टैंडिंग क्रॉप में आपको जनरली दिखेगा क्या? लिविंग बायोमास, क्लियर, जो कि अमाउंट ऑफ लिविंग बायोमास जो कि आपको कहाँ पे दिखेगा? एक ECOSYSTEM में। यानी कि स्टैंडिंग क्रॉप इंटायरली क्या रिप्रेजेंट करता है? ये इंटायरली लिविंग मैटर को रिप्रेजेंट करता है, क्लियर। एंड जो स्टैंडिंग स्टेट होता है यहाँ पे आपको मेनली दिखेंगे क्या? नॉन लिविंग मैटर, क्लियर। तो स्टैंडिंग क्रॉप में आपको लिविंग बायोमास दिखेगा, तो यहाँ पे आपको नॉन लिविंग बायोमास दिखेगा। मेन पॉइंट है यही, यहीं से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि स्टैंडिंग क्रॉप क्या होता है एंड ये जो आ, आ, स्टैंडिंग स्टेट होती है ये क्या होती है। तो स्टैंडिंग क्रॉप में आपको दिखेगा living matter and standing state में आपको क्या दिखेगा? Non living matter, clear. Next है यहाँ पे फंक्शन ऑफ ECOSYSTEM. तो यहाँ तक हमने देखा structure of ecosystem, clear, stratification वगैरह। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे function of ecosystem. Function of ecosystem में आप, आपको क्या क्या इंक्लूड होगा यहाँ पे? एक तो productivity, then decomposition, energy flow, food chain, nutrient cycling. But ये वाले लेक्चर में केवल और केवल यहाँ पे हम देखेंगे प्रोडक्टिविटी, क्लियर। अब प्रोडक्टिविटी क्या होती है? प्रोडक्टिविटी यानी कि प्रोड्यूस करना, क्लियर, यानी कि कुछ प्रोड्यूस करना। प्रोडक्टिविटी होती है rate of biomass production, clear, यानी कि amount of organic matter accumulated, यानी कि कितना ऑर्गेनिक मैटर अक्यूमुलेट हुआ है किसी यूनिट टाइम में, क्लियर। अब जो प्रोडक्टिविटी के यूनिट होते हैं ये हम आ, दो टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं, one is weight, another is energy, clear. तो वेट में जो यूनिट होता है that is gram per gram minus two year minus one, यानी कि one divided by gram square and year, clear, यानी कि one divide by gram square and year, clear. और I can write gram minus two year minus one. In terms of energy आपको दिखेगा kilo calories per metre square per year, यानी कि यहाँ पे per gram square per year and यानी कि यहाँ पे kilo calorie per metre square per year. Generally यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए था ग्राम माइनस टू, यहाँ पे metre minus two and year minus one. But जो टेक्स्ट बुक्स है ना इन्होंने लिखा है gram minus two year minus one, क्योंकि जो प्रोडक्टिविटी होती है या फिर ऑर्गेनिक मैटर होता है, हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या केजीज में या फिर ग्राम्स में, क्लियर, किसी पर्टिकुलर एरिया में एंड किसी पर्टिकुलर टाइम में। बट ये आपको याद रखना है gram minus two year minus one, तो ये आपको याद नहीं रखना है, clear. Gram minus two year minus one and energy के लिए kilo calories metre minus two and year minus one.
नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे प्रोडक्टिविटी के डिफरेंट टाइप्स। प्रोडक्टिविटी जो होती है ये जनरली दो टाइप की होती है, one is primary productivity, another is secondary productivity. तो जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है ये किन के रिलेटेड होती है, ये मेनली होती है प्रोड्यूसर्स के रिलेटेड, या फिर जिनको हम ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं, यानी कि जो फोटोसिंथेसिस पे डिपेंडेंट होते हैं। क्लियर? तो ये हम बोलते हैं क्या, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो चलिए यहाँ पे समझते हैं प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती क्या है। देखिए यहाँ पे सन होता है, यहाँ पे प्लांट्स हैं, तो यहाँ सन की रेडिएशंस आएंगी। क्या आएंगी? सन की रेडिएशंस। पहले हम यहाँ पे देखेंगे सन की जो रेडिएशंस होती है या फिर सोलर एनर्जी, ये कितनी टाइप की होती है। जो सोलर एनर्जी होती है ये होती है दो टाइप की, one is direct incident radiation, another is photosynthetically active radiation. Clear? अब जो अगर यहाँ पे मैं मानूँ जो सोलर एनर्जी है that is hundred percent, यानी कि जो सोलर एनर्जी आ रही है from sun that is hundred percent, तो वो हंड्रेड परसेंट का ग्रेटर देन फिफ्टी परसेंट कौन सा पार्ट होता है, तो वो होता है डी आई आर, यानी कि डायरेक्ट इंसिडेंट रेडिएशन। एंड जो पी ए आर होता है इसकी परसेंटेज लेस देन फिफ्टी परसेंट होती है, यानी कि फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन जो होते हैं इनकी जो परसेंटेज होती है वो होती है less than fifty percent. And यहाँ पे इस डी आई आर में कितना वन टू फाइव परसेंट जो होता है वो कैप्चर किया जाता है किन के द्वारा, ऑटोट्रॉप्स या फिर ग्रीन प्लांट्स के द्वारा। एंड यहाँ पे पी ए आर में जिसकी परसेंटेज कितनी है लेस देन फिफ्टी परसेंट, तो यहाँ पे टू टू टेन परसेंट जो होता है, यानी कि two to ten percent radiations जो होती हैं उनको कौन कैप्चर करते हैं, उनको कैप्चर करते हैं ऑटोट्रॉप्स। तो डी आई आर की परसेंटेज कितनी, greater than fifty, P A R की परसेंटेज कितनी, less than fifty, but D I R में one to five percent use हो रहा है किन के लिए, प्लांट्स के लिए। एंड यहाँ पे two to ten percent use होता है किन के लिए, ऑटोट्रॉप्स या फिर प्लांट्स के लिए। क्लियर? तो अब यहाँ पे क्या आ रही है, सन की इनर, हाँ, सन की रेडिएशन आ रही है, यानी कि सोलर एनर्जी आ रही है। तो ये किस पे हाँ, यहाँ पे आ, पड़ रही है या फिर डायरेक्टली आ रही है यहाँ पे ग्रीन प्लांट पे। अब यहाँ पे ग्रीन प्लांट क्या करेगा, ये ये जो सन रेडिएशन है या फिर सोलर एनर्जी फ्रॉम सन, इसको क्या करेगा, utilise and using carbon dioxide and water. Clear? Using carbon dioxide and water from atmosphere in presence of sunlight. ये क्या करेगा, ये इन इनऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को किस में कन्वर्ट करेगा, फूड में कन्वर्ट करेगा, यानी कि ग्लूकोज। तो ये अपना फूड बनाएगा। क्लियर? क्योंकि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं उनमें एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्लोरोफिल, तो ये अपना फूड बनाएंगे with the help of sunlight. Clear?
तो देखिए यहाँ पे इन्होंने अपना फूड बनाया, क्लियर। तो यही जो इन्होंने फूड बनाया, तो होता क्या है, ये जो फूड है ना, अब ग्रीन प्लांट्स ने फूड बनाया तो इस फूड में कुछ परसेंटेज ये खुद खाएंगे, यानी कि सेल्फ के लिए रखेंगे, एंड कुछ यहाँ पे जो डिफरेंट हर्बीवर्स हैं या फिर एनिमल्स हैं वो खाएंगे, क्लियर। यानी कि जो यहाँ पे फूड बन रहा है किन के द्वारा, प्लांट्स के द्वारा जो अपना फूड यहाँ पे बना रहे हैं, तो उस फूड में कुछ फूड वो खुद के लिए यूटिलाइज करेंगे एंड कुछ फूड इसमें किन के लिए होगा, हर्बीवर्स के लिए। तो यहाँ पे समझते हैं अब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के दो टाइप। पहले यहाँ पे जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है ना, यहाँ पे आपको एग्जांपल जो याद रखनी है that is green plants, chemosynthetic micro organism, algae, cyanobacteria. तो ये किस कैटेगरी में आते हैं, ये आते हैं प्रोड्यूसर्स की कैटेगरी में। एंड यूनिट जो होता है यहाँ पे कहाँ पे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में, तो वो होता है C O two fixed per gram of chlorophyll per hour. तो देखिए यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे क्या किया, फूड प्रोड्यूस किया, क्लियर। अब यहाँ पे समझेंगे हम ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती क्या है, total organic matter, clear, total organic matter including respiration, clear. अब रेस्पायरेशन किस लिए, ताकि ये प्लांट क्या करे, ये ग्रोथ करे, ये जिंदा रहे, ये रिप्रोड्यूस करे, तो इसकी सिंथेसिस के लिए, क्लियर, इसकी सिंथेसिस के लिए आ, जो यहाँ पे प्रोडक्शन हुई तो वो कहलाती है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, यानी कि total organic matter including respiration जो यहाँ पे सिंथेसाइज किया किन्होंने, प्रोड्यूसर्स ने, क्लियर, तो वो कहलाता है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो लेट यहाँ पे मैं मानूंगा कि यहाँ पे है, यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ कितना, हंड्रेड के जी, कितना हुआ हंड्रेड के जी, एंड इस हंड्रेड के जी में यहाँ पे टेन के जी किसका आ रहा है, टेन के जी आ रहा है जो कि इसने यूज़ किया किसके लिए, रेस्पायरेशन के लिए। तो टोटल इसने यहाँ पे प्रोड्यूस किया हंड्रेड के जी एंड हंड्रेड में से यहाँ पे टेन किसके लिए इंक्लूडेड है, टेन यहाँ पे इंक्लूडेड है रेस्पायरेशन के लिए, क्लियर। तो यहाँ पे एक और डेफिनेशन है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी की, वो क्या है कि लाइट एनर्जी का किस में कन्वर्ट होना, chemical energy of organic molecules. क्या, लाइट एनर्जी का किस में कन्वर्ट होना, chemical energy of organic molecules. Like यहाँ पे हमने देखा कि सन से light energy I and with the help of carbon dioxide and water in the atmosphere, इस प्लांट ने क्या किया, इसको किस में कन्वर्ट किया, फूड में, clear, of organic molecules. Organic molecules यहाँ पे ग्लूकोज प्रोड्यूस हो रहा है, क्लियर। तो ये होगी ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, यानी कि जहाँ पे रेस्पायरेशन इंक्लूड हो, टोटल ऑर्गेनिक मैटर जो प्रोड्यूस हुआ यहाँ पे, जहाँ पे रेस्पायरेशन इंक्लूड हो तो वो पार्ट क्या कहलाता है, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, क्लियर। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको याद रखना है कि हाईएस्ट ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी आप, आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, that is tropical evergreen और रेन फॉरेस्ट्स में।
नेक्स्ट यहाँ पे समझेंगे हम नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। क्लियर? तो यहाँ पे अभी मैंने आपको मेंशन किया कि प्लांट ने कितना यहाँ पे प्रोड्यूस किया, 100 केजी। क्लियर? 100 केजी। 100 में यहाँ पे 10 इंक्लूडेड है किसका, 10 केजी यहाँ पे इंक्लूडेड है किसका, रेस्पायरेशन के लिए, यानी कि जो लॉस होते हैं। क्लियर? अब नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या होती है? Total organic matter stored by producer, जो कि इसने स्टोर किया। क्लियर? या फिर हम बोलेंगे it is the available biomass for consumption of heterotrophs. अभी मैंने आपको मेंशन किया कि जब यहाँ पे फूड प्रोड्यूस होगा, उस फूड में ये कुछ फूड अपने लिए यूज़ करेगा, यानी कि ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, एंड कुछ फूड किन के लिए छोड़ेगा, कुछ फूड ये किन के लिए छोड़ेगा, यहाँ पे हेटेरोट्रॉप्स के लिए छोड़ेगा। तो अपने लिए क्यों यूज़ कर रहा है? तो क्योंकि इसमें इंक्लूडेड क्या है, रेस्पायरेशन। क्या इंक्लूडेड है? रेस्पायरेशन। क्लियर? इसीलिए हम बोलते हैं जो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है वो होती है gross primary productivity minus respiration. Clear? And जहाँ पे भी ग्रॉस आए वो हमेशा होता है greater than net. Clear? Like आपने जीडीपी देखा होगा एंड आपने एनडीपी देखा होगा। क्लियर? तो याद रखिए कि एनपीपी क्या होता है, एनपीपी होता है जीपीपी माइनस are, यानी कि यहाँ पे देखिए जीपीपी, यानी कि मैंने बोला यहाँ पे कितना प्रोड्यूस हुआ था, 100 केजी। क्लियर? इसमें आपको सब्ट्रैक्ट करना है रेस्पायरेशन का। रेस्पायरेशन के लिए कितना यूज़ किया था, 10, तो यहाँ पे नेट कितना बचता है, तो ये बचता है 90। किसके लिए? हिटीरोट्रॉप्स के लिए। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो जो खुद के लिए यूज़ किया वो क्या था, जीपीपी। जो किन के लिए रखा है, हिटीरोट्रॉप्स के लिए, वो क्या कहलाता है, एनपीपी। हिटीरोट्रॉप्स यहाँ पे एक तो हर्बीवर, दूसरे यहाँ पे कौन, डिकम्पोजर्स। क्लियर? या फिर हम बोलते हैं एनपीपी क्या होता है, एनपीपी वो ऑर्गेनिक मैटर होता है जो कि अवेलेबल किसके लिए रहता है, सेकंड ट्रॉपिक लेवल के लिए। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। क्लियर? हर एक पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, हर एक को पूछा जा चुका है। क्लियर? अब जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं इनकी क्या होती है, इनकी होती है हाई एनपीपी, यानी कि नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, जो कि किन के लिए अवेलेबल होती है, हिटीरोट्रॉप्स के लिए। जो प्लांट्स के लिए अवेलेबल थी वो उसमें क्या इंक्लूडेड था, उसमें रेस्पायरेशन भी इंक्लूडेड था। नेक्स्ट is यहाँ पे फैक्टर्स जो कि इफेक्ट करते हैं प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को। क्लियर? क्या क्या इफेक्ट है, एक तो प्लांट स्पीशीज जो आपको किसी एरिया में मिलेंगे वो इफेक्ट करते हैं। दूसरा यहाँ पे मैक्सिमम सनलाइट, यानी कि कितनी सनलाइट हो, जितनी सनलाइट हो उतना प्रोडक्शन ज़्यादा, टेम्परेचर उतना प्रोडक्शन ज़्यादा, and next humidity, then photosynthetic capacity of plant, यानी कि फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी अगर प्लांट की ज़्यादा होगी तो ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, तो ज़्यादा प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होगी।
नेक्स्ट is यहाँ पे सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी, जिसको हम एसिमुलेशन के नाम से भी जानते हैं। अब ये क्या होती है? Rate at which food energy is assimilated at trophic level of consumer, जहाँ पे कंज्यूमर इन्वॉल्व हो तो वो प्रोडक्टिविटी क्या कहलाती है? Secondary productivity. Clear? I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट is यहाँ पे नेट प्रोडक्टिविटी। अब नेट प्रोडक्टिविटी क्या होती है? नेट प्रोडक्टिविटी होती है rate of storage of organic matter, जो कि किन्होंने यूज़ नहीं किया, हिटीरोट्रॉप्स ने यूज़ नहीं किया या फिर कंज्यूमर्स ने यूज़ नहीं किया। तो हम बोलेंगे, हम बोलेंगे जो नेट प्रोडक्टिविटी होती है that is net primary productivity. Clear? Net primary productivity जो कि किन के लिए अवेलेबल थी, जो कि हिटीरोट्रॉप्स के लिए अवेलेबल थी। इसमें आपको सबट्रैक्ट करना है क्या, कंजम्पशन बाय हिटीरोट्रॉप्स। तो वहाँ पे क्या बचेगा, वहाँ पे वो वाला पोर्शन बचेगा जो कि हिटीरोट्रॉप्स ने यूज़ नहीं किया। लेट हिटीरोट्रॉप्स के लिए कितना अवेलेबल था, 90 केजी। क्लियर? इनके लिए कितना अवेलेबल था, 90 केजी। बट इन्होंने कंज्यूम कितना किया, इन्होंने कंज्यूम किया खाली 80 केजी। क्या किया कंज्यूम, 80 केजी। तो यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे 10 बचेगा। तो ये 10 क्या आएगा, ये आएगा net productivity. Clear? I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नोट here, जो एनुअल नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है होल बायोस्फीयर की, क्लियर, तो वो कितनी होती है, that is 170 billion tons. Text book में आपको मिलेगा ये data of organic matter. But oceans में आपको कितना मिलेगा, खाली 55 बिलियन। तो ओवरऑल बायोस्फीयर में कितना, 170 बिलियन, बट ओशंस में आपको खाली और खाली कितना, 155 बिलियन मिलेगा। डिस्पाइट बीइंग की जो ओशंस है ना, इनकी जो सरफेस एरिया है या फिर इनकी जो सरफेस परसेंटेज है वो ज़्यादा है, तो इनमें आपको खाली 55 बिलियन टन्स एनुअल एनपीपी मिलेगा। नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि बार बार पूछे जाते हैं। हाई प्रोडक्टिविटी ECOSYSTEM, तो ये आपको कोरल रीफ्स में दिखेंगे, यहाँ पे शुगर कैन्स यहाँ पे दिखेंगे। Average productivity ecosystem, agriculture crops यहाँ पे इंक्लूडेड हैं, टेम्परेट फॉरेस्ट्स इंक्लूड हैं। अगर आपसे बोलेंगे लेस प्रोडक्टिविटी ECOSYSTEM, तो यहाँ पे आएगा ग्रासलैंड ECOSYSTEM. आपको बोलेंगे लो प्रोडक्टिविटी ECOSYSTEM, तो यहाँ पे क्या इंक्लूड होगा, डीप सी या फिर एरिड रीजन्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको याद रखना है। अब कोरल रीफ्स क्या होते हैं, इनको हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे, जब हम वेटलैंड्स देखेंगे, कोरल रीफ्स देखेंगे, तो इतना आपको याद रखना है एंड नोट्स मेंटेन करने हैं। अब हम देखते हैं ये वाले टॉपिक के रिलेटेड कुछ आए हुए इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। पहला क्वेश्चन यहाँ पे, which one of the following is not a fundamental unit of ecosystem. Clear, कौन सा यहाँ पे फंडामेंटल यूनिट नहीं है किसका, ECOSYSTEM का। एनर्जी फ्लो बिल्कुल है, डिकम्पोजिशन बिल्कुल है, प्रोडक्टिविटी बिल्कुल है, क्योंकि ये किसमें इन्वॉल्व है, FUNCTION में। क्लियर, यहाँ पे फंडामेंटल यूनिट, तो स्ट्रेटिफिकेशन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि ये क्या है, ये है STRUCTURE OF ECOSYSTEM।
Next, vertical distribution of different species occupying different levels in a biotic community. जब भी आपसे बोलेगा वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, लाइक हमने देखा ग्रासेस, फिर हर्ब्स एंड शर्ब्स, फिर क्या आए, फिर आए ट्रीज, क्लियर, यानी कि टॉल ट्रीज, तो वो टर्म क्या कहलाती है, वो कहलाती है stratification. Next, in an ecosystem the rate of production of organic matter during photosynthesis, यानी कि फोटोसिंथेसिस के टाइम जो प्रोडक्शन होता है किसका, ऑर्गेनिक मैटर का, तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है gross primary productivity. Next, the biomass available for consumption by the herbivores, clear, जो प्लांट्स खुद के लिए यूज कर रहे थे इंक्लूडिंग रेस्पिरेशन, तो that was gross primary productivity. अब हर्बीवर्स के लिए जो अवेलेबल होता है उसमें आपको सब्ट्रैक्ट करना होता है रेस्पिरेशन वाला पार्ट, तो वो रह जाता है net primary productivity. Next question, out of total solar radiation the proportion of P A R, तो अभी मैंने आपको मेंशन किया, तो इसकी परसेंटेज जनरली कितनी होती है, less than fifty percent, clear. Next question यहाँ पे एस्चुरी के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा जा चुका है। An estuary is a place where the river fresh water meets with the ocean water, clear, जहाँ पे बिल्कुल जहाँ पे एक तरफ से फ्रेश वाटर आ रहा है एंड दूसरी तरफ यहाँ पे ओशन का साल्टी वाटर आ रहा है, तो ये आपस में मीट कर रहे हैं, तो वो एस्चुरी कहलाता है, clear. This area is high productivity, this is this area is highly productive, clear. Then this area is highly unproductive, तो यहाँ पे हमने देखा ये जो एरिया होता है ये हाईली प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव एरिया होता है, क्योंकि यहाँ पे हाई लेवल ऑफ न्यूट्रिएंट्स पाई जाती है, कहाँ पे, ये वाले रीजन में। तो ऑप्शन वन एंड टू यहाँ पे करेक्ट रहेगा, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे one and two only. Next question, primary productivity depends on the plant species inhabiting a particular area and it varies in different types of ecosystem. बिल्कुल अभी मैंने आपको मेंशन किया कि जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है वो किस किस पे डिपेंडेंट है, क्लियर। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल clear. Next, even though oceans occupy about seventy percent of surface, the productivity of land is more compare to productivity of ocean, clear. तो अभी मैंने आपको मेंशन किया कि ओशन जो होता है इसमें जो प्रोडक्टिविटी होती है उसका वैल्यू काफ़ी कम है किन के कंपैरिजन में, लैंड के कंपैरिजन में। तो दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो यहाँ पे करेक्ट हैं, both one and two are correct, clear. I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा ये वाला लेक्चर। तो चलिए अपने लेक्चर को मैं यहीं पे एंड करूँगा, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.